अजब मध्यप्रदेश में सरकारी फर्मान भी गजब होते हैं एक तरफ सरकार गौ कैबिनिट बनाकर गौवंश की सनरक्षन और समवर्धन के लिए जमीन आस्मान एक कर रही है दूसरी तरफ एक सरकारी फर्मान ने जनता को चौका दिया है सरकार अब सांडों का भी बधिया करण करेगी ये सांड सरकार की निजर में निकृष्ट मतलब अनुप्योगी है सवाल ये उड़ता है कि सांड की उप्योगी जा क्या है और इन्हें अनुप्योगी कब माना जाएगा सावान ने समझ यही है कि सांड में जब प्रजनन शमता नहीं होती तो वो अनुपयोगी माना जाता है जब सांड प्रजनन शमता खो चुका है तो फिर उसके बधिया करन करने की जरूरत क्या है दरसल मदब्रदेश सरकार ने आदेश दिया कि 12 लाग सांड हों का 12 करोड रुपय के बजट से बधिया करन किया जाए इस आदेश ने बधिया करन के प्रयासों को सर्वजनिक कर दिया वैसे तो हर सरकारी आदेश किसी ना किसी को किसी ना किसी तरह से बध्या करण करता है चाहे सांड हो चाहे जंता चाहे कुपोशन हो चाहे सरकारी अभ्यान वो कभी भी पूरी तरह सफल नहीं होता अभियान के लिए निर्धारित पैसे भले ही खर्च हो जाए लेकिन अभियान का लक्ष कभी पूरा नहीं होता सांडो को इसी सरकारी चाल से रहत महसूस हो सकती है कि शायद पैसे की बंदरबाट उनके बधिया करण के नाम पर हो जाए लेकिन वे बधिया होने से बच जाए सांडो का एक प्रक्रिया के तहद बधियाकरण हमेशा होता रहा है लेकिन बधियाकरण के लिए अभियान तो शायद पहली बार शुरू किया जा रहा है हाला कि विवाद बढ़ने के बाद मुख्यमंतरी शिवरा सिंग चोहान ने सांडो की बधियाकरण के इस आदेश को वापस ले लिया है जो साब बताता है कि नौकरशाही द्वारा बगैर सोची समझे इस तरह का आदेश जारी किया गया था ये कोई पहला मामला नहीं है जब नौकरशाही ने पूरी सरकार को कट घरे में खड़ा किया है मुख्यमंतरी खोद ये कह चुके है कि वोपाल में बैठे अफसर जैसा दिखाते हैं अगर उस पर भरोसा कर लिया जाए तो बड़ी समस्याएं पैदा हो जाएंगी इस मामले में भी जमीनी हकिकत सामने आ गई है इसलिए आदेश वापस हो गया है सर्यसुत मिश्र न्यूज पुराण आप देखते रहिए न्यूज पुराण